नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। देहरादून प्रशासन ने कोरोना को देखते हुए इस बार होटल, बार और रेस्टोरेंट साथ ही साथ दूसरे सार्वजनिक स्थानों पर सामूहिक पार्टी ना करने के आदेश दे दिए हैं। Christmasऔर न्यू ईयर पर यह प्रतिबंध लगातार जारी रहेगा। अगर प्रतिबंधों का उल्लंघन किया जाएगा तो आपदा प्रबंधन एक्ट के तहत सजा दी जाएगी। ये प्रतिबंध देहरादून, ऋषिकेश और मसूरी में लागू होगा क्योंकि यहाँ ज्यादा संख्या में लोग सेलिब्रेशन करने के लिए आते हैं। प्रशासन ने साफ कहा है कि अगर गाइडलाइन का पालन नहीं किया गया तो सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। और वहीं देहरादून में कोर्ट ने दुष्कर्म के आरोपी महेश नेगी के डीएनए के लिए ब्लड सैंपल देने के आदेश दिए थे। उन्होंने देहरादून सीजीएम कोर्ट में उपस्थित होना था, लेकिन वह पेश नहीं हुए। उन्होंने कोर्ट में ना पेश होने का कारण खुद को बीमार होना बताया है, जिसके बाद अब 11 जनवरी को विधायक महेश नेगी, पीड़िता और उसकी बेटी को बुलाया गया है। पीड़िता का दावा है कि उसकी बेटी के पिता विधायक महेश नेगी हैं। वर्तमान में इस मुकदमे की महिला थाना श्रीनगर के द्वारा की जा रही है। राजाजी नेशनल पार्क में बाघों का कुनबा बढ़ाने के लिए कॉर्बेट से पहली बाघिन भेज दी गई है। कॉर्बेट वन्यजीव डॉक्टर की 5 टीमों ने बाघिन को ट्रैंकुलाइज कर पिंजड़े में कैद कर लिया। इसके बाद देर शाम बाघिन को वाहन से सुरक्षित राजाजी नेशनल पार्क भेज दिया गया है। प्रदेश में पहली बार कुनबा बढ़ाने के लिए बाघों को शिफ्टिंग करने की प्रक्रिया अपनाई जा रही है। राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण के निर्देश पर अगस्त में कॉर्बेट से 5 बाघों को राजाजी के जंगल में छोड़ने को लेकर तैयारी की जा रही है। पार्क के डायरेक्टर राहुल ने बताया कि कॉर्बेट और वन्यजीव डॉक्टरों की 5 टीम बाघिन पर नजर रखी हुई है। टीमों ने अभियान चलाकर बाघिन को देर शाम ट्रैंकुलाइज भी किया। उत्तराखंड में मौसम ने अपना असर दिखाना एक बार फिर से शुरू कर दिया है। भारी बर्फबारी से पहाड़ से मैदान तक कांपने वाली ठंड लगातार पड़ रही है। शुक्रवार सुबह नैनीताल, धनौल्टी, औली और चकराता में बर्फबारी से भी ठंड लगातार बढ़ गई। वहीं सुबह हुई बर्फबारी के बाद से ही औली, गंगोत्री, यमुनोत्री मार्ग बंद हो गए हैं। वहीं खराब मौसम को देखते हुए कुमाऊं के सभी जिलों में 12वीं तक के स्कूल को बंद रखने के आदेश दिए। विकासनगर में युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने अध्यक्ष यश शर्मा के नेतृत्व में एक महीने में रसोई गैस सिलेंडर पर 2 बार बढ़ाए 100 रुपए के विरोध में प्रदर्शन कर जमकर नारेबाजी की है। इस दौरान यश शर्मा ने कहा कि भाजपा सरकार में देश अलग स्थिति में लेकर जा रही है। आमजन का जीना मुश्किल हो गया है। महंगाई की मार से जनता त्रस्त हो गई है। बेरोजगारी अपने चरम पर है और भाजपा पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाने में लगातार काम कर रही है। पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस महासचिव हरीश रावत ने प्रदेश की भाजपा सरकार पर विधानसभा में गलत आंकड़े पेश करने का बड़ा आरोप लगा दिया। दरअसल सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में उन्होंने कहा है कि भाजपा बहुत चतुराई के साथ 2 गलत आंकड़े विधानसभा के पटल पर रख रही है। गन्ना किसानों का भुगतान को लेकर आंकड़े सही नहीं है। अब भी किसानों का 200 करोड़ से ज्यादा का बकाया है। उन्होंने कहा है कि दूसरी गलत बयानी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को लेकर लगातार की जा रही है।
और वहीं देहरादून में एक व्यक्ति ने साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन की दी गई अपनी शिकायत में पुलिस को बताया कि उसका व्हाट्सएप अकाउंट हैक कर लिया गया है। पीड़ित के अनुसार व्यक्ति ने उससे व्हाट्सएप पर एक संदेश भेजा था जिसमें एक लिंक दिया गया था और लिंक को ओपन करते ही उसका व्हाट्सएप अकाउंट हैक हो गया। इसके बाद आरोपी ने उसके परिचितों को संदेश भेजकर धनराशि की मांग की है। इस मामले में उप निरीक्षक राजीव सेमवाल ने पीड़ित के परिचितों को धनराशि जमा करने के लिए साइबर ठग की ओर से दिए गए बैंक खातों को फ्रीज कर दिया गया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। उत्तराखंड हाईकोर्ट में सुनवाई के लिए पुरानी प्रक्रिया को बहाल कर दिया गया है और अब 2 जनवरी से मामलों की सुनवाई पहले की तरह आमने सामने हो सकेगी। आपको बता दें कि मार्च में लॉकडाउन के कारण कोर्ट ने ऑनलाइन सुनवाई की प्रक्रिया शुरू की थी। मुख्य न्यायाधीश ने कहा है कि जब तक कोरोना वायरस की स्थिति सामान्य नहीं होती है तब तक कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से केवल अति आवश्यक मामलों की सुनवाई ही होगी। अब 2 जनवरी से मामलों पर सुनवाई आमने सामने हो सकेगी। देहरादून के शिमला बाईपास में एक ट्रक पुल का पैराफिट तोड़ते हुए नीचे गिर गया है, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। लोगों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची है। सभी लोगों को बाहर निकाल लिया गया और अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। फिलहाल हादसे के बाद सभी तार टूट गए थे, जिसके चलते इलाके में लाइट चली गई। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। लगातार हमारे साथ बने रहे। नमस्कार।